नमस्कार दोस्तों, दीपावली पर्व की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ आज आपकी सेवा में प्रस्तुत है वीडियो जिसका टाइटल मैंने रखा है FinancialPlanningAtRetirement. कोई भी व्यक्ति सर जब अपनी पूरे लाइफ टाइम में वो सर्विस में होते हैं और बहुत मेहनत करके वो अपने Retirement फंड्स के लिए पैसा इकट्ठा करते हैं और वो फंड्स उनको Retirement के समय मिलते हैं, तो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन उनके सामने आता है कि साहब इस पैसे की सुरक्षा मैं कैसे सुनिश्चित करूं और इस पैसे से मैं आने वाले समय में किस प्रकार अपने जीवन यापन को सुनिश्चित कर सकूं। आज की इस वीडियो के थ्रू दोस्तों मैं आपके सामने इसी विषय पर अपने कुछ विचार, जिसे मैं बोलता हूं कि this is food for thought, कि आपके लिए कुछ विचार रख रहा हूं कि आप यदि Retirement के वर्ज पर खड़े हैं या आपके परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति है जिनका Retirement अब आ गया है और अब कुछ फंड्स आने हैं, तो वो किस प्रकार अपने Retirement फंड्स की प्लानिंग करें, फाइनेंशियल प्लानिंग करें, ताकि उनको आने वाले समय में उसके फायदे मिल सके। तो आइए दोस्तों इसी विषय पर अपने कुछ विचार इस वीडियो के थ्रू आपके समक्ष रखता हूं। तो दोस्तों कुछ चैलेंज जो होते हैं Retirement के समय पर, जो चैलेंजेस हो सकते हैं, जो किसी भी प्रकार के आपके सामने आ, कुछ परिप्रेक्ष्य खड़े हैं जिनको देख करके आपको अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग करनी है, मैं उन्हें रखने की कोशिश करता हूं। How to manage funds for best return, के मुझे जो बेस्ट रिटर्न कमाना है उन हार्ड अर्न मनी से जो मुझे Retirement पर मिली है, मैं उन फंड्स को मैनेज कैसे करूं। How to ensure security of funds, कि वो जो फंड्स मुझे मिले हैं मैं उनकी सुरक्षा कैसे सुनिश्चित कर सकता हूं। How to ensure regular source of income, कि एक निश्चित आय का स्रोत मेरा निरंतर रूप से बना रहे, उस टारगेट को कैसे अचीव किया जा सकता है। टैक्स प्लानिंग थ्रू रिलेटिव, बहुत सी बार पूछते हैं कि भाटिया जी मान लीजिए मैं अपनी पत्नी के नाम एफ डी करा देता हूं, अपने बच्चों के नाम एफ डी करा देता हूं, तो क्या ऐसा करने में कोई इनकम टैक्स से रिलेटेड कॉन्सिक्वेंसेज होंगे क्या? आइए दोस्तों उस पर भी चर्चा करते हैं। प्लानिंग फॉर हेल्थ केयर, कि अगर किसी प्रकार की स्वास्थ्य संबंधी कोई विपत्ति आ पड़े तो हम उसके लिए आज अपने RetirementFund से क्या कोई प्लानिंग कर सकते हैं क्या। एंश्योरिंग नॉमिनेशंस या विल, हालांकि इसका सीधा सीधा फाइनेंशियल प्लानिंग से कोई संदर्भ नहीं है, लेकिन अपने अनुभव से, प्रोफेशनल अनुभव से जो मैं सीखा हूं और उस चीज को मैं यहाँ जोड़ करके रखना चाहता हूं कि सर क्यों ना हम नामांकन के बारे में या एक वसीयत के बारे में भी फाइनेंशियल प्लानिंग के एस्पेक्ट के रूप में सोचें। तो आइए दोस्तों इन्हीं बिंदुओं पर एक एक करके डिस्कशन आगे आपके समक्ष रखता हूं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है how to manage the funds for best return. एक बहुत बड़ा चैलेंज रिटायर्ड पर्सन के लिए आने वाला है या आता है कि सर जो मेरे पास में फंड्स इकट्ठे हुए हैं Retirement पर, चाहे वो ग्रेचुटी से आए, पी एफ से आए, लीव एनकैशमेंट से आए, या किसी प्रकार से कम्यूटेड पेंशन से आए, तो उन फंड्स को मेरे को मैनेज कैसे करना है। तो मैं कुछ सजेशन या अपने अनुभव से आपके सामने बातें रखता हूं, शायद ये बातें आपके काम आए। सेट your priorities, यानी अपनी प्राथमिकताएं सर तय करिए कि मेरी क्या प्राथमिकता है। आने वाले समय में मुझे अभी बच्चे छोटे हैं, उनकी पढ़ाई पर अभी और खर्च करना है, मुझे उनके विवाह पर खर्च करना है, या मुझे आ, मेरा काफी जीवन का समय किराए की संपत्ति में निकल गया, अब मुझे कोई प्रॉपर्टी खरीदनी भी है अपने नाम की, ये भी सोचा जा सकता है। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि अगर आप अपनी प्रायोरिटी सही प्रकार से तय कर पाएंगे तभी आप अपने Retirement के फंड्स की सही फाइनेंशियल प्लानिंग कर पाएंगे। Allocate funds from non risky to risky portfolio, यानी आप जब अपने फंड्स को प्लान करते हैं कि अच्छा मेरे पास पचास लाख रुपए आए, अब मैं ये बोलूंगा या मेरे जैसा कंसल्टेंट आपको ये कहेगा कि सर आप एक काम करें, सबसे पहले मेजर चंक आप नॉन रिस्की इन्वेस्टमेंट में रखिए। नॉन रिस्की यानी से फॉर एग्जांपल फिक्स्ड डिपॉजिट हो गया, ठीक है, या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हो गई, या मैं बोल सकता हूं एल आई सी की कोई पर्टिकुलर स्कीम है, प्रधानमंत्री वय वंदन योजना, या सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में आपने पैसा रखा। तो आप कोशिश करिए कि आपका major chunk non risky investment में रहे बनस्पत रिस्की इन्वेस्टमेंट के। अब आप कहेंगे भाटिया जी रिस्की इन्वेस्टमेंट भी तो बोलो, जैसे mutual fund, share, sir they are subject to mutual fund investment are subject to market risk. कोई भी आप ऐड देख लीजिए, सबसे पहले यही है ना आपको नीचे से बोल दिया जाता है। तो I think the point is that you should consider these particular things very important. Leave temptation of higher return और interest rate. See a very important point my dear friend, कि बैंक आज की रेट में ब्याज दे रहे हैं पांच परसेंट, छह परसेंट, सात परसेंट मैक्सिमम। अब हमें मार्केट में कोई आता है, वो कहता है कि से कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी है, बोला जी हम आपको बारह परसेंट दे देंगे, कोई कह रहा है जी हम तो ढाई साल में डबल कर देंगे, तीन साल में डबल कर देंगे। तो मेरा कहना है सर कि इस प्रकार के किसी लालच से हमें बचना है अगर हमें अपने सही फाइनेंशियल प्लानिंग करनी है और अपनी हार्ड अर्न मनी को किसी प्रकार से प्रोटेक्ट करना है तो। Avoid making investment in real estate unless required for self residence और rental proposition. Why I am suggesting this sir, कि रियल एस्टेट को एकदम से बेचना संभव नहीं होता। तो अगर आपको रहने के लिए रियल एस्टेट बनानी है तो आप अपने फंड्स लगाएं, मैं मना नहीं करता। अगर आपको कोई किराए की इनकम जनरेट करना है, आपको लगता है मुझे किराए की इनकम बना के चलना है, आप तब इन्वेस्टमेंट करिए, मैं मना नहीं करता। लेकिन अगर आप एक इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव से सोच रहे हैं कि इस एरिया में रेटें भी बीस हजार रुपए गज है, कल हो सकता है तीस हजार गज हो जाए, मैं ये नहीं कहता निर्णय गलत होगा, लेकिन जिस दिन आपको जरूरत पड़ी उस दिन आप प्रॉपर्टी बेचने गए, उस दिन कोई बायर एकदम से नहीं मिला तो आपके फंड्स तो ब्लॉक हो गए। Avoid lending to private parties और अनसिक्योर्ड लोन। जैसा मैंने ऊपर बोला, यहां फिर रिपीट कर रहा हूं एक तरीके से सर। कई बार क्या होता है कि मैं अपनी आ, से पचपन इयर्स की एज से साठ इयर्स की एज तक जब तक रिटायर होने वाला हूं, मैंने किसी कंपनी को पैसे दिए उधार, उन्होंने मेरे को हर महीने बारह परसेंट का ब्याज दिया।
यानी एक परसेंट की रेट से ब्याज दिया। अब Retirement के बाद भी मुझे उन पर विश्वास है, मैं आगे उनको और पैसा दिए रखना चाहता हूं, मैं इसे गलत नहीं बोलूंगा। लेकिन सर अब ये समझिए कि अब आप Retirement पर खड़े हैं और अब आपको अलग से फाइनेंशियल प्लानिंग अपनी सोचनी है। और आपको मैंने ऊपर भी बोला कि sir non risky to risky level पर जाइए, तो अनसिक्योर्ड लोन देना, प्राइवेट पार्टीज को लोन देना अगर आप अवॉइड कर सके तो ये आपके लिए अच्छा होगा, ऐसा मैं मानता हूं। Avail help of consultant but also cross examine their opinion और आस्क क्वेरीज टू देम। आप किसी कंसल्टेंट की राय अवश्य लें सर, क्योंकि कंसल्टेंट की राय लेना गलत नहीं है, तो बहुत जरूरी है, लेकिन आप उनसे क्वेश्चन पूछें। आप हो सकता है एक की जगह दो जनों से मिलकर के फाइनली अपनी ओपिनियन बनाएं। And last but not the least point is don't lock up funds for a very long period sir. Very long period यानी पांच साल, आठ साल, दस साल के लिए आपने ब्लॉक कर दिया तो सर मैं बोलता हूं कि आप कोई एफ डी कर रहे हैं, से आपके पास पचास लाख है, तो उस एफ डी को एक साथ करने की जगह कुछ एफ डी एक साल की करिए, कुछ दो की करिए, कुछ तीन की करिए। ये आपके लिए एक अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। मैं इसी पॉइंट पर दोस्तों आगे भी और डिस्कशन आपके साथ करता हूं। अब अगला प्रश्न ले रहा हूं दोस्तों, how to ensure security of fund, which is a very big challenge, कि सिक्योरिटी ऑफ फंड कैसे सुनिश्चित किया जाए। Say for example keeping keeping investment in fixed deposit versus saving bank deposit, कि आपके फंड तो सर एफ डी में भी सेफ है, सेविंग बैंक डिपॉजिट में भी सेफ है, लेकिन आप सेविंग बैंक की जगह एफ डी में रखेंगे, क्योंकि मैंने देखा सर बहुत सारे लोग सेविंग बैंक अकाउंट में ही बड़ा बैलेंस मेंटेन किए रहते हैं, तो सर बैंक आपको मिनिमम ब्याज दे रहा है सेविंग बैंक डिपॉजिट पर, इसकी जगह आप पंद्रह दिन की भी एफ डी करेंगे तो शायद आपको सेविंग बैंक से ज्यादा अच्छा रिटर्न मिलेगा। तो आपने सिक्योरिटी ऑफ फंड भी सुनिश्चित करना है और ये भी सुनिश्चित करना है कि एट the same time आपको मैक्सिमम रिटर्न मिल सके। Ensure division of amount in multiple fixed deposit, ये मैंने आपको पहले भी सजेस्ट किया सर कि हो सके तो एक बल्क एफ डी करने की जगह एफ डी को तोड़ करके तीन या चार एफ डीज में बांटिए। इससे क्या होगा सर, कल अगर आपकी एफ डी किसी वजह से अर्जेंट फंड रिक्वायरमेंट से तोड़नी भी पड़ती है तो आप पूरी एफ डी तोड़ने की जगह जितनी आपको उस समय की मनी रिक्वायरमेंट है उतने अमाउंट के आसपास की एफ डी को तोड़ेंगे। इससे आपको पूरी एफ डी पर ब्याज का नुकसान नहीं होगा, तो आपकी सिक्योरिटी ऑफ फंड भी सुनिश्चित हो रही है और पूरी एफ डी पर इंटरेस्ट का नुकसान अगर किसी वजह से होता तो वो भी नहीं हो रहा। Taking stock of investment from time to time, it is a very important point my dear friends कि आपने जो इन्वेस्टमेंट किए हैं, चलिए आपने मेरी बात मान करके इन्वेस्टमेंट करते समय तो ध्यान रखा, लेकिन क्या आपने बाद में भी समय समय पर अपने इन्वेस्टमेंट्स को रिव्यू किया क्या? तो ये मेरा सजेशन है सर कि आपने जो इन्वेस्टमेंट किया है उसको टाइम टू टाइम रिव्यू करिए। कई बार हमने इन्वेस्टमेंट किया, हम भूल गए, हमने तकाजा नहीं किया कि भाई वो सही लेवल पर है इन्वेस्टमेंट, कोई रिस्क तो नहीं आ गई। अगर रिस्क आपको दिख रही है, आप अखबार पढ़ रहे हैं, आपको न्यूज में कोई इंफॉर्मेशन मिल रही है, तो आप उस पर त्वरित एक्शन लें ताकि आपका पैसा सुरक्षित रहे।
कुछ लोग ये भी क्वेश्चन करते हैं कि भाटिया जी प्राइवेट सेक्टर बैंक में पैसा लगाऊं या पी एस यू में पैसा लगाऊं, तो मैं निश्चित रूप से मानूंगा सर कि जनता जनार्दन में पी एस यू बैंक में पैसा लगाने का ज्यादा विश्वास है बनस्पत प्राइवेट बैंक। पर ऐसा नहीं है कि प्राइवेट बैंक में पैसा लगाना रिस्की है। हाँ, प्राइवेट सेक्टर में ये जरूर बोलूंगा कि कुछ छोटे लेवल के कोऑपरेटिव बैंक्स जो बहुत अच्छे बेस पर नहीं खड़े सर, वहां पैसा लगाना रिस्की हो सकता है, क्योंकि ऐसा पूर्व अनुभव आपने पिछले समय में हुई कुछ घटनाओं से सीखा होगा। तो कहने का मतलब यह है सर कि अगर आप सुनिश्चित हैं किसी बैंक के प्रति, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर बैंक हो, पी एस यू बैंक हो, आप ये भी ले सकते हैं मेरे से एडवाइस के सर आप पूरी एफ डी एक ही जगह रखने की जगह कुछ उसको बांट करके कि कुछ पी एस यू बैंक में इन्वेस्टमेंट किया और कुछ प्राइवेट सेक्टर में किया, ऐसा भी किया जा सकता है। एक जैसे कहते हैं सर इन्वेस्टमेंट में one should not put all eggs in a single basket, तो सर हमें भी ये फंडा Retirement प्लानिंग के फंड्स को यूज करते समय निश्चित रूप से अपनाना है। Banks versus N B F C security point of view एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर कि यूजुअली ये देखा जाता है कि एन बी एफ सी में फंड रखना रिस्की है एज कंपेयर टू बैंक्स में। पर मेरे ये बात सारी एन बी एफ सी के लिए लागू ऐसा जरूरी नहीं है, पर आप प्रिफर करें Retirement प्लानिंग के पॉइंट ऑफ व्यू कि आप सारा पैसा एन बी एफ सी में लगाने की जगह कुछ बैंक में रखिए, कुछ एन बी एफ सी में रखिए, ताकि आप जितनी रिस्क उठा सकते हैं उतना पैसा ही आपका एन बी एफ सी में या छोटे कोऑपरेटिव बैंक में रहे। Fixed deposits versus mutual fund sir, निश्चित रूप से fixed deposit are better in terms of risk coverage than mutual fund, लेकिन कुछ लोगों का एपेटाइट सर म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करने का हो सकता है। तो अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहें तो फिर मैं कहूंगा कि पहला टारगेट एफ डी होगा, फिर कुछ पैसा आपको लगता है कि हम म्यूचुअल फंड में चाहे लिक्विड फंड में या इक्विटी ओरिएंटेड फंड में लगाएं, तो आप उस प्रकार से अपना विचार बना सकते हैं। Availing a loan versus repayment of an existing loan, a very important point my dear friends, कि अगर कोई मुझसे पूछता है भाटिया जी मैंने बीस लाख का लोन ले रखा है और अब मेरे पास Retirement के से सेवेंटी लाख के फंड आए हैं, तो ये लोन चलने देता हूं क्योंकि मेरी पेंशन इनकम आ रही है, चाहे पेंशन इनकम आ रही है और चाहे उस पर टैक्स बेनिफिट मिलेगा, तो भी मैं कहूंगा सर Retirement के बाद ऐसा एम करना है कि हमारे सिर पर कोई लोन ही ना हो तो बहुत अच्छा। हालांकि परिस्थितिवश किसी को लोन लेना पड़ सकता है और इसीलिए बोला अवेलिंग अ लोन, कई बार लोन भी आपको अवेल करना पड़ सकता है Retirement पर, आपकी पेंशन पर बैंक लोन बना देता है। लेकिन सर अवॉइड करिए कि आपका हो सके तो एग्जिस्टिंग लोन पे हो जाए, और अवॉइड करिए कि आपको नया लोन लिए बिना ही आपकी आगे की फाइनेंशियल प्लानिंग सुनिश्चित हो सके, तो बहुत बढ़िया है। तो ये कुछ पॉइंट्स दोस्तों मैंने अपने दिमाग में जो थे, अपने अनुभव से जो थे, आपके सामने सिक्योरिटी ऑफ फंड्स पर रखे।
अब अगला पॉइंट लेके आ रहा हूं दोस्तों, how to ensure regular source of income. ये एक बहुत बड़ा टारगेट है कि कैसे मेरे पास में एक निश्चित आय का स्रोत बना रहे। हो सकता है आपके पास पेंशन इनकम और बहुत से रिटायर्ड पर्सन के पास पेंशन भी नहीं होती, उनके पास तो P F, gratuity, leave encashment वगैरह का पैसा ही होता है, तो उन्हें भी एक रेगुलर इनकम तो बनानी है सर, और बहुत जरूरी है। अगर आप रेगुलर इनकम नहीं बनाएंगे तो आपके लिए आगे का टाइम निश्चित रूप से डिफिकल्ट हो सकता है। तो apart from pension the regular source of income may be ensured through following sources. क्या है सर? से मंथली इनकम प्लान। आपने बैंक में एफ डी करी, उनको बोला जी आप मुझे इस एफ डी का महीने का ब्याज दे दीजिए। So rather than cumulative plan दोस्तों आपने क्या लिया, मंथली इनकम प्लान लिया। आपको मंथली की जरूरत नहीं है, क्वार्टरली इनकम प्लान ले लिया। बहुत इंपॉर्टेंट दो अच्छी योजनाएं हैं सर, लगभग साढ़े सात सात पॉइंट चार परसेंट का इंटरेस्ट रेट इन पे मिल रहा है। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम पांच साल की अवधि की होती है, तीन साल बढ़ाई जा सकती है, इस पे ए टी सी का भी बेनिफिट मिलता है। प्रधानमंत्री वय वंदन योजना भी आपके लिए उपलब्ध है, बैंकों से अच्छा रिटर्न देती है सर, सेफ है, आप इनके थ्रू भी रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं। सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान, ये एक तरीके का दोस्तों म्यूचुअल फंड प्रोडक्ट है, बड़े ध्यान से करिएगा। ध्यान से क्यों सर? क्योंकि आपकी hard earn money hard earn money है कि आपने बीस लाख रुपए किसी म्यूचुअल फंड हाउस के पास में रखे, आपको लगता है जी मुझे महीने के दस हजार रुपए चाहिए, तो आप दस हजार रुपए हर महीने विड्रॉ कर रहे हैं, ये आपको कैपिटल गेन भी लगेगा यहाँ पे अगर कोई एप्रिसिएशन आएगा तो। लेकिन जो आपके उन्नीस लाख नब्बे हजार हैं वो आपके लिए शेयर मार्केट में काम कर रहे हैं, वो कुछ रिटर्न बनाएंगे। अगले महीने फिर दस हजार निकले, हो सकता है वो उन्नीस नब्बे पिछले महीने के उन्नीस बानवे हो गए हों, और इधर आपने फिर दस निकाले, फिर आगे अर्निंग आई। तो अगर आप कुछ अच्छे म्यूचुअल फंड्स का ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो उन्होंने अच्छा रिटर्न दिया कि आपने सिस्टमेटिक विड्रॉल भी किया तो भी आपका फंड्स की वैल्यू एप्रिशिएट हुई। लेकिन आप किसी अच्छे एडवाइजर की हेल्प लेकर ही सर इस प्रकार का प्रोडक्ट लें। डिविडेंड इनकम के बारे में सोचा जा सकता है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ऐसे शेयर्स हैं, मैं आपको एक पी एस यू सेक्टर का शेयर बताता हूं, आप जरूर नहीं है मेरे कहने से वही लें। से for example Coal India, Coal India मेरे हिसाब से one of the highest dividend paying shares है पी एस यू सेक्टर में। तो अगर मान लीजिए आपने कोल इंडिया में एक सर्टेन अमाउंट लगाया और वो लगभग उसका आठ से दस परसेंट एनुअली डिविडेंड फॉर्मेट में आपको रिटर्न दे रहा है, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन आप पिक कर सकते हैं। लेकिन शेयर मार्केट में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले सर प्रॉपर अपनी रिस्क को कवर करके ही जाना है। रेंटल इनकम, जहां आपको एक अच्छा प्रॉपर्टी का ऑप्शन मिल रहा है जिससे आप रेंट इनकम जनरेट कर सकते हैं सर, निश्चित रूप से उस पर जाइए, आप मैं मना नहीं करता, पर मेरा ये सजेशन है सर कि आप एक रजिस्टर्ड लीज डीड करके ही जाएं या रजिस्टर्ड रेंटल एग्रीमेंट करके ही इस प्रकार के प्रपोजिशन में जाएं, क्योंकि कई बार क्या है, आपने हार्ड अर्न मनी इन्वेस्ट कर दी, अब रेंट की बात तो छोड़िए, आपकी संपत्ति काबिज होने की नौबत आ गई। तो ऐसी परिस्थिति में सर एक Retirement एज के पर्सन को इस प्रकार की टेंशन लेने के लिए मैं कतई सजेस्ट नहीं करूंगा। तो ये कुछ रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम के तरीके आप बैठा सकते हैं अपनी रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से।
अब देखिए दोस्तों, यहाँ आपके सामने दो महत्वपूर्ण एस्पेक्ट रखता हूं कि टैक्स प्लानिंग थ्रू रिलेटिव्स। बहुत से लोग पूछते हैं कि सर मेरे पास में से पचास लाख रुपीस का अमाउंट आ रहा है भाटिया जी, मैं इसमें से बीस लाख रुपीस अगर अपनी वाइफ के नाम पर एफ डी कर दूं तो मैं इसे गलत नहीं मानता। जो जीवन संगिनी है, जिन्होंने जीवन भर आपका साथ दिया है और अब Retirement के साथ भी बात भी साथ ही चलने वाली है, तो उनके नाम पर एफ डी करना उन्हें भी अच्छा ही लगेगा। लेकिन यहाँ एक बात आपके सामने रखता हूं सर कि section sixty four of income tax act ये कहता है कि अगर आपने स्पाउस के नाम पर एफ डी कर दी तो उससे हुई इनकम आपके हाथ में क्लब होगी। ये पक्ष आपको ध्यान रखते हुए भी अपना ध्यान रखते हुए भी ही अपना काम करना चाहिए। Transfer of funds through daughter, son और ग्रैंड चिल्ड्रन, यानी आपके बच्चों को या आपके पोते परपोते उनके नाम पर अगर आप कोई फंड्स देना चाहें तो ऐसा किया जा सकता है, कोई वो नहीं है रिस्ट्रिक्शन। अगर वो मेजर है तो आपके हाथ में इनकम की क्लबिंग भी नहीं होगी। मान लीजिए एक सज्जन जिनकी आयु साठ ईयर हुई, रिटायर हुए, अस्सी लाख का फंड आया, वो कहे भाटिया जी मेरी एक बिटिया है नाइनटीन इयर्स के एज की, अभी वो तेईस चौबीस साल तक तो बढ़ेगी, तो मैं तीस लाख की एफ डी अगर बिटिया के नाम कर दूं, क्योंकि अभी उसकी कोई इनकम नहीं है और वहां पर मैं कोई टैक्स प्लानिंग कर रहा हूं, एक प्रकार का जो इंटरेस्ट है वो उनके हाथ में स्लैब रेट का बेनिफिट मिल जाए, कोई गलत होगा क्या? मैं इसे गलत नहीं मानता, किया जा सकता है। You may give gift to her and then she may earn interest which is reported in her return, and you are saving the tax rate which is applicable on you because of the high interest income which you are already receiving. तो इस प्रकार की प्लानिंग तो सर की जा सकती है। तो स्पाउस के केस में क्लबिंग का ध्यान रखना है। बाकी केसेस में आप ये देखिए कि आप पैसा जो दे रहे हैं सामने वाले जिस व्यक्ति को आपने दिया, बच्चों को दिया या ग्रैंडसन को दिया, क्या आप लेने की अपेक्षा रखते हैं या नहीं रखते? अगर आप लेने की अपेक्षा नहीं रखते तो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, और अगर आप लेने की अपेक्षा रखते हैं तो क्या वो व्यक्ति भविष्य में लौटा भी देगा, इस विषय पर भी मेरे हिसाब से विचार कर लेना चाहिए। Now see a very important understanding which we need to develop at the time of retirement for in terms of financial planning, my dear friend, is planning for health care. कि स्वास्थ्य संबंधी हमने क्या प्लानिंग अपनी करी है। मैं आपको उदाहरण देता हूं सर कि यदि कोई व्यक्ति सेंट्रल गवर्नमेंट से स्टेट गवर्नमेंट से भी रिटायर हुए हैं और उन्हें central government state government scheme में भी हेल्थ कवर का बेनिफिट है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के केसेस में बहुत सी बार मैंने देखा कि से एक एलिमेंट के लिए, एक बीमारी के लिए दो लाख रुपए का कवरेज है मैक्सिमम, और वास्तविक खर्चा साढ़े चार लाख रुपए का हो गया। तो ऐसी परिस्थिति में वो जो एक्स्ट्रा ढाई लाख रुपए वो तो आपकी जेब पर ही बर्डन है। और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनका कोई प्रकार का एम्प्लॉयर का कवरेज है ही नहीं मेडिकल का, तो ऐसी परिस्थिति में उनके पास में ऑप्शन ही नहीं है बल्कि उनको एक अच्छा हेल्थ इंश्योरेंस कवर लेना है। अब ये हेल्थ इंश्योरेंस कवर अलग अलग पर्सन की अलग अलग रिक्वायरमेंट हो सकती है, किसी को पांच लाख, किसी को दस लाख, किसी को पंद्रह लाख। अब क्योंकि आप साठ साल की एज में ले रहे हैं तो आपको प्रीमियम भी ज्यादा आएगा, तो बहुत से लोग इस वजह से फिर हेल्थ कवर नहीं लेते कि साहब प्रीमियम ज्यादा आ रहा है। तो मैं बोलूंगा सर कि खुदा ना खास्ता कभी कोई परेशानी आ गई तो वो प्रीमियम आपके खर्चे के अनुपात में बहुत सी बार नेग्लिजिबल भी हो सकता है। तो सजेशन मेरा ये है दोस्तों कि one should think about obtaining a good health cover because this will help him for not disturbing that particular fund which he has kept for his usual earning. ठीक है, तो यहां पर सर ये सजेशन मैं आपके सामने प्लानिंग फॉर हेल्थ केयर के रूप में रखना चाहता था। अब दोस्तों मैंने शुरू में भी बोला था और यहां भी बोलता हूं कि सर नॉमिनेशन या विल सीधे सीधे फाइनेंशियल प्लानिंग से रिलेटेड एस्पेक्ट नहीं है, लेकिन अगर हम नॉमिनेशन करते हैं या विल करते हैं, पहली बात तो इन दोनों टर्म्स में फर्क क्या है। देखिए, नॉमिनेशन यानी नामांकन और विल यानी वसीयत, दोनों लागू तभी होती हैं जब वो व्यक्ति जिसने नॉमिनेशन या विल किया है वो नहीं रहता, यानी हमारे जाने के बाद। लेकिन मैं मानता हूं कि क्यों ना हम ऐसी प्लानिंग करें कि अगर हमें कुछ हो भी जाता है तो हमारे परिवारजनों को, हमारे वारिसों को जो भी संपत्ति है वो आराम से फ्रीली अवेलेबल हो जाए, उन्हें आपस में लड़ना ना पड़े और ना ही उन्हें सिस्टम के साथ में जूझना पड़े। उस पॉइंट ऑफ व्यू सर ये अच्छा हो कि हम नॉमिनेशन के बारे में विचार करें। अगर कोई मुझसे बोलता है कि Bhatia ji are they a must, I would say no no sir, they are not a must. आपकी कॉल है, आप करना चाहें तो नॉमिनेशन करें, करना चाहें विल करें, करना चाहें कुछ भी ना करें। अगली बात, प्रिफर किसको करें, नॉमिनेशन को या विल को? तो यहां ये कहूंगा सर कि अगर आपने ए ने नॉमिनेशन किया बी के नाम पर, ठीक है, अनफॉर्चुनेटली ए की मृत्यु हो गई और ए के वारिस सी भी है डी भी है, तो बी यहां पर उस नॉमिनेशन के रूप में प्राप्त एफ डी का, शेयर्स का, किसी सेविंग बैंक डिपॉजिट का ऑनर नहीं है। उसको सी और डी के साथ में जो भी एज पर सक्सेशन एक्ट बनता है इस संपत्ति को बांटना पड़ेगा। लेकिन अगर ए ने अपनी विल में लिखा कि मेरे तीन बेटे हैं बी, सी और डी, सी और डी ने मेरी सेवा ही नहीं करी, मैं अपनी सारी संपत्ति बी को देना चाहता हूं, तो फिर वो बी के नाम अगर विल करते हैं तो सारी संपत्ति बी को ही जाएगी। तो आपको ये देखना है कि अच्छा आपको नॉमिनेशन करना अच्छा लगता है या विल करना अच्छा लगता है, जो आपकी परिस्थितियों के अनुरूप है वो चीज आप यहां पर आकर के प्लानिंग कर सकते हैं। तो this is one point which I wanted to share through this particular video. I hope it would also be helpful to you, if not directly then indirectly at least. So my dear friends, at the end I must accept that yes, this is a longer video normally as compared to five ten minutes video which I usually create, but the topic is so huge and so relevant कि मैंने बहुत सी बार लोगों को देखा है कि वो अपनी रिस्क को सही प्रकार से एनालाइज नहीं कर पाते in terms of retirement financial planning.
अगर आप Retirement के समय अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग सही रूप से नहीं कर पाएंगे तो आपका हार्ड अर्न मनी जो जीवन भर की मेहनत से इकट्ठा हुआ है वो स्टेक पर आ सकता है। तो दोस्तों, मुझे जो लगा कि कुछ अच्छे सजेशंस मैं इस वीडियो के थ्रू आपके साथ शेयर कर सकता हूं, वो मैंने यहाँ आपके साथ में रखे। अगर आपके कोई प्रश्न हो तो आप मुझे जरूर लिख सकते हैं, मैं उनका उत्तर देने की कोशिश करूंगा। साथ ही दोस्तों, मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और पुनः एक बार जाते जाते आप सभी को मेरी ओर से दीपावली पर्व की बहुत बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं। ईश्वर करे कोरोना काल अब दोबारा ना आए और इन्हीं शुभकामनाओं के साथ यहाँ पर आपसे विदा लेता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।